है गाइज वेलकम बैक तो दी आवर चैनल एमेफ टीवी ओल लेट मी सो यू गाइज ए लाइटर इडिसे लुक लाइक रियल रिवारवल 357 मेगनम यह एक टाइम में ऐसा रियल गन जो लांच हुआ था वो सेम एकदम ऐसे दिखने में लगता था जो उस टाइम में बहुत ही ऐसे रिवारवल का क्रेज था एकदम मनुफेक्चर किया गया है यहाँ पर पूरा बिलकुल उसी तरह का देखिए और यहाँ पर 9mm की जो बुलेट आती थी इस मेगनम 357 के अंदर सेम 9mm की बुलेट यहाँ पर प्लास्टिक में आपको दिया जाता है 6 बुलेट 6 राउंड आपको दिया जाता है कि आपको एकदम फिल लगे कि आप एक रेखल रहा है और बंदे जो देखेंगे वह साईट से उनको भी लगे कि आपने जो हैंड में होल्ड कर रखा है वो रिवारवल फेख नहीं है वो एक रिखल गन है यह लाइटर पूर यह एक लाइटर चाहे त तो आप घर में इसको सजा कर भी रख सकते हैं यह आप पर डिपेंड करता है इसका जो weight होता है यह weight आपको half kg तक का weight आता है और इसका जो metal होता है यह mixed metal में आ रहा है जिसमें steel और दूसरा metal iron यहाँ पर mixed किया जाता है जिसके वज़ेस क्या है कहीं पर आपको बहुत ही अच्छा लगेगा steel type का plane आपको टच करने में feel होगा और कहीं पर आपको थोड़ा अलग feel होगा जैसे प्लास्टिक तो वहाँ पर आपको समझ में आगा लेकिन अगर आप इसे गोली तो यह चलेगी नहीं अगर इसके उपर से भी मारते तो किसी के सर पर आप तो सर उसका फट जाएगा यह मैं बोल रहाँ आपको यह गन नहीं तूड़ेगा यहाँ पर आपको मैं पूरा दिखाने वाल हो तो यह गन अच्छा है तो ले सकते हो सुनिये इसकी आवाज एकदम रेल गन के जैसी आवाज करती है यहाँ से आप ओपन कर सकते यू कैन इजली ओन ओपन फ्रॉम देर आप यहाँ से ओपन भी कर सकते हो तो देखिए यहाँ पर जो इसका राउंड डालने का बुलेट डालने का जो देखिए सिक्स राउंडर है तो देखिए इसका राउंडर का होल भी थोड़ा ज़ादा ही बढ़ा है क्योंकि यह देखिए नाइन एमेम की जो बुलेट आती है रेल भी चाहो तो आप इसमें रख सकते हो लेकिन रेल बुलेट आपको कोई देगा ही नहीं क्योंकि उसके लिए आपको लाइसेंस रिकॉयट होगी ऐसे कोई भी नहीं देता है तो चाहे तो आप एर गन भी पिस्टॉल ये रिवर्वल पर्चेस कर सकते हो और वहाँ पर आपको बिलकुल भी लाइसेंस नहीं लगेगी और आपको फील होगा ज़ादा क्योंकि इसमें तो फील होगा ही उसमें और ज़्यादा फील आपको होगा तो चाहे तो आप वह भी पर्चेस कर सकते हो इंडिया के अंदर एलाउड है कौन सी रियल गन तो मैं अपके जानकारी के लिए बता देता हूँ 177 केलीबर की जो गन आती आप चाहे तो सर्च कर सकते हो आमस एक्ट 1959 में आया था तो पूरा जितने भी गन उसके पूरे एक्ट उसी में रहते लेकिन 2017 के रूल में आप 177 के अंदर के पिस्तॉल और वो पिस्तॉल को रख सकते हो रिवार्वल को रख सकते हो इसके लिए आपको कोई भी लाइसेंस की रिक्वाइड नहीं रखे लेकिन आप सेल्फ डिफेंस के लिए रख सकते हो अदर कोई दूसरा परपस के लिए नहीं रख सकते हो चलिए उस टॉपिक को छोड़ते इस टॉपिक पर आते तो बहुत ही अच्छा यह गन है थोड़ा ज्यादा है बट यहां पर आपको फिलिप कार्ट के ऊपर थोड़ा कम में 1000 एराउंड आपको यह गन प्रोवाइड हो जाएगा आपको इससे ज्यादा नहीं लगेगा तो देखिए मैंने फॉल डाउन किया है तो देखिए हाँ पर जो आवाज होता है तो यह मैंने आपको यह पर टेस्ट करके दिखा दिया कि एक मेटल का हां यहां पर मैं कोई भी पर्मोसें इसका नहीं कर रहा हूं स्रिफ आपको इनफॉर्मेशन दे रहा हूं तो चाहे तो आप पर्चेस कर सकते हो तो देखी यहां पर ऐसे आप सजा कर घर में भी रख सकते हो यह आप पर डिपेंड करता है चाहे तो आप यूज करो नहीं तो इसको रख सकते हो इस डेपेंट ओन यू ओनली यह आपर सिर्फ डेपेंड करता है तो देखिए यहांपर जो गन है यह इसका लेंग भी बहुत बड़ा है इसका लेंगे अगर पूरा लेंग की बात करों तो यहांपर नाइन इंच का आपको लेंग मिलता और कर दो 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 हुआाओ Iraq dot sólo वह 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 झाल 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 झाल